नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Priyanka with suvichar में। आप अपने आप को कभी अकेला मत समझना, क्योंकि यह एक देवी आपके पीछे पीछे आ रही है और आपको हर एक खतरा से बचा रही है, आपकी रक्षा कर रही है। जी हाँ, यह देवी के रहते आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, आप कभी डरिए नहीं और हिम्मत से हर एक कार्य को करिएगा। देखिए आपकी हर एक कार्य कैसे सफल होती है। अगर आप मिट्टी भी छुएंगे ना तो सोना बन जाएगा, क्योंकि आप एक बहुत ही ईमानदार इंसान हैं। आप हर एक लोगों के बुरे वक्त में मदद करते आ रहे हैं और कभी किसी के बारे में बुरा नहीं सोचा है और ना ही कभी आपने बड़ा आज तक कुछ किया है। इसलिए यह सब भाव को देखते हुए माता रानी आपके ऊपर बहुत ही प्रसन्न हो चुकी है और आपकी हर एक इच्छा पूरी करने की ठान ली है और यह होकर ही रहेगा, इस कोई भी नहीं रोक सकता है। और यह जानने के बाद आपको बहुत ही खुशी होगी, क्योंकि कहें तो खुशी से आप उछल उछल कर नाचने लगेंगे। आप वह राह पर चल चुके हैं जो आपको अपनी मंजिल तक पहुंचाना देगी। आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना है, क्योंकि जो इंसान पीछे मुड़कर देखता है ना, वह पीछे ही रह जाते हैं भटक भटक कर। लेकिन यदि आप एक जिद से अपने कार्य को करते हैं तो एक दिन आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। तब आपको लगेगा कि जी हाँ, हमने अपने दम पर कोई कार्य किया है और इनका नाम भी आपको होगा। अब पूरी दुनिया में आपके मान सम्मान, इज्जत, दौलत, शोहरत सब बढ़ेंगे और आपके जैसा अमीर इंसान कोई भी नहीं होंगे, क्योंकि इसके ऊपर यह देवी मेहरबान हो जाती है। उनका भाग्य तो बदलता ही है बदलता है और आपके ऊपर यह देवी मेहरबान हो चुकी है तो सोचिए अब आपका का क्या होगा। जी हाँ दोस्तों, तो अब आप सभी को सिर्फ करना यह है कि आपके जीवन में जितना भी समस्या है सब आप भगवान के ऊपर छोड़ दीजिए और अपना अच्छे कार्य को करते चलिए और भगवान का पूजा आराधना करना बिल्कुल ही ना छोड़े। उनके ऊपर अपना विश्वास कायम रखें तो आपकी विश्वास कभी माता रानी तोड़ेंगी ही नहीं। जी हाँ, आप सपने में भी नहीं सोचे होंगे इतनी बड़ी बदलाव आपकी ज़िंदगी में आने वाली है। माँ की आशीर्वाद से अब आप सभी के ऊपर है और और जिनको भी भगवान पर भरोसा है उनका जीवन 100% बदलेगा और जीवन की हर सुख भी प्राप्त होगी। हम आप सभी को इतना ही कहेंगे कि वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान हमेशा खतरनाक साबित होता है, इसलिए हमारे वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, जिन्हें देखने के बाद आप अपनी आंखों पर यकीन नहीं करोगे, क्योंकि इतनी बड़ी चमत्कार आप जीवन में पहली बार देख रहे हैं और यह चमत्कार आपका पूरा भाग्य ही बदल देगा, किस्मत चमका देगा। जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो को बीच में नहीं छोड़िएगा और इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा, जिन्हें देखने के बाद, आज जानने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। अब तक आपको इन बातों के बारे में किसी ने बताया ही नहीं था और ना ही आपको इन बातों के बारे में कोई भनक थी, क्योंकि यदि आपको इन बातों के बारे में जानकारी हो जाती तो आपके जीवन में हर एक परेशानी अब तक दूर हो चुकी होगी। जी हाँ दोस्तों, ऐसी कोई समस्या नहीं है इस दुनिया में जिसका कि समाधान ना हो। वैसे ही हमारे जीवन की भी ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका एक सही निराकरण या फिर समाधान ना हो। आप अक्सर लोगों को पहचानने में भूल कर जाते हैं। बाहर के लोगों को तो आप ज़्यादा अपने नज़दीक आने ही नहीं देते, उन्हें तो आप अच्छी तरह से समझ लेते रख लेते हैं, लेकिन अपनों के बीच छुपे हुए दुश्मनों को आप पहचान नहीं पाते हैं। इस मामले में आप बहुत ही कच्चे हैं। तो ऐसे में यह बहुत आवश्यकता है कि हम आपको सतर्क करें और कौन भी लोग हैं जिनमें आपको बचकर रखना होगा, नहीं तो आपको लगातार धोखे और बीमारियों का सामना करने पड़ जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ एक और महत्वपूर्ण विषय यह है कि आपके जीवन में धन की कमी क्यों है, आपके जीवन में धन क्यों नहीं आ रहा है, इसकी क्या वजह है? क्या आपको कोई बुरी नज़र लग गई है या आपकी किस्मत ही खराब चल रही है? हम धीरे धीरे एक एक करके हर एक विषय को विस्तार से बताएंगे, इसलिए हमारा आपसे एक निवेदन है कि वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिए और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। अधिकतर लोग ऐसे हैं जिनके जीवन में बहुत अधिक दुआएं हैं, तकलीफ़ें हैं, परेशानियां हैं। जी हाँ दोस्तों, और उनकी तकलीफ़ है लगभग एक जैसी ही है। आर्थिक समस्या, मानसिक परेशानी और भावनात्मक कष्ट उन्हें लगातार सहना ही पड़ रहा है, यानी उनके ऊपर तीन तरह के हमला हो रहा है।
बड़ी मुश्किल से मेहनत करने के बाद जो कुछ भी थोड़ा बहुत पैसा हाथ में आता है वह टिक ही नहीं पाता है। किसी न किसी कारण से वह यूं कहें बहाने से वह हाथों से फिसल जाता है और धंधे भी लगभग बंद ही है और धन को लेकर चिंताएं समाप्त ही नहीं हो रही है। एक के बाद एक मन में कई तरह के बुरे विचार आते ही रहते हैं और कर्जा भी बढ़ता चला जा रहा है, जिससे भी जितनी भी रकम उधार ले लो उसे चुकाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। इससे मान सम्मान में भी कमी आती है और लोग हमारी सोच और नीयत पर भी सवाल उठाते हैं। दोस्तों, क्योंकि ग्रहों की स्थिति को लगातार बदलती रहती है, कभी भी एक जैसी स्थिति लंबे समय तक नहीं रहती। लेकिन यदि आपके जीवन में परिस्थिति एक जैसी बनी है और लंबे समय तक बनी है तो आप समझ लें कि इसका कारण आपके ग्रहों की स्थिति नहीं है, फिर कुछ और समस्या है और आपके जीवन की समस्याओं का कारण आपके द्वारा की गई गलतियां भी है। जी हाँ दोस्तों, अब थोड़ी सी कड़वी है, हो सकता है आपको अच्छी ना लगे, लेकिन हम अब आपको आपकी ही कमियों और गलतियों के बारे में बताने जा रही हूँ, क्योंकि आज के समय में आपकी जो गृह स्थिति वह ठीक ठाक है। हाँ, कुछ ग्रह अवश्य है जो आपको बहुत थोड़ा परेशान कर रहे हैं, लेकिन आप उनके समाधान करेंगे, आपको उनकी पीड़ा उसे आराम मिल जाएगी। अब इसका मतलब यह हुआ कि ग्रहों की तरफ से आपको कोई खास पीड़ा नहीं है, ज़्यादा बड़ी तकलीफ नहीं है, इसके समाधान निकल सकते हैं। अब आपकी पीड़ा हो का कारण क्या है? आपके द्वारा की गई गलतियां और यह गलती और कौन सी है, हम एक एक करके सब कुछ आपको बताने जा रहे हैं। ध्यान से आपको सुनना है और वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। आपको राहत उपाय दे सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अब पहली गलती जो आप अक्सर कर जाते हैं और वह है कि आप जोश में आकर कोई ऐसा कार्य कर देते हैं जो आपको परेशानी में डाल देता है। अब ध्यान से सुनिए कि यह होता कैसे है। जैसे आपको किसी ने कोई योजना बताई, कोई बात बताई और आपको लगता है कि इसमें बहुत अधिक फ़ायदा है। जैसे कि एक व्यापार को ही ले लेते हैं, कहीं पर ज़्यादा इन्वेस्ट करना है और किसी के आपको बता दिया तो आप बड़ी जल्दी ही उत्तेजित हो जाते हैं, जोश में आ जाते हैं और बिना सोचे समझे आगे बढ़ जाते हैं। आपके मन में ठहराव की बहुत आवश्यकता है। आप अपने जीवन में पीछे मुड़कर देखिए कि आपके कई बार अपने जीवन में ऐसे फैसले लिए हैं जो जल्दबाजी में ले लिए हैं, अधिक जोश में आकर लिए गए। यदि आप उस समय थोड़ा सा रुक जाते तो थोड़ा सा ठहर जाते और विचार कर लेते तो हो सकता है कि आप उस कार्य को करते ही ना। यदि आप करते भी तो थोड़ा बहुत सतर्कता बरतते, जिससे आपको यदि परेशानी होती, नुकसान या घाटा भी होता तो उसमें भी आपको थोड़ी बहुत राहत अवश्य मिल जाती।
और इन सब की वजह से नकारात्मकता इकट्ठी होती रहती है जो आपकी सकारात्मक ऊर्जा को दूषित करती है और आपकी शुभ को आपके पास आने ही नहीं देती है। यह कहे कि ईश्वर के आशीर्वाद को आपको प्राप्त होने नहीं देती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके अंदर केवल कमियां ही कमियां हैं, आपके अंदर का छाया भी बहुत और आपकी सबसे बड़ी अच्छाई यह है कि आपकी सहन शक्ति बहुत अच्छी है। जी हाँ दोस्तों, आप इतने आसानी से टूटते नहीं हैं, बिखरते नहीं हैं। आपके मन में चाहे कुछ भी चल रहा हो, कितनी भी उथल पुथल क्यों ना हो चल रही हो, लेकिन आपके कार्य कभी प्रभावित नहीं होते। आप किसी के सामने झुकते नहीं हैं और किसी के सामने गिड़गिड़ाते नहीं हैं। तो दोस्तों, आपके लिए सम्मान के साथ जीना आवश्यक है और आपके लिए दूसरों की नज़र से ज़्यादा अपने नज़रों में साफ सुथरा और आत्मसम्मान से भरपूर जीवन जीना बहुत पसंद करते हैं। लेकिन इसी के साथ साथ आप दूसरों के हित के लिए भी बहुत अधिक कार्य करते हैं। आप दूसरों को भी बहुत मदद करते हैं, लेकिन आपको लोग उस लायक ही नहीं समझते हैं। काम निकलने के बाद फिर लोग पीछे मुड़कर आपकी ओर नहीं देखते और ना ही आपकी भावनाओं की भी कद्र करते हैं। तो आपको थोड़ा सा भावनात्मक तौर पर मजबूत होना पड़ेगा। शनिदेव की पुण्य कृपा आपको प्राप्त नहीं हो पा रही है तो यह पुण्य कृपा आपको प्राप्त कैसे होगी? आपको दो कार्य करने होंगे। पहला कि अपने घर में सरसों के तेल का एक दीपक कम से कम 21 दिनों तक शनिदेव के नाम से रोज शाम को यह दीपक जलाएं। इसी के साथ साथ कम से कम 11 शनिवार तक आपको शनिदेव के मंदिर में जाकर छाया दान करना होगा। दान के विषय पर हम पिछले वीडियो में भी कई बार बता चुके हैं, फिर भी यदि आपको छाया दान के बारे में नहीं पता है तो हम थोड़ा सा आपको बता देते हैं कि आप शनिदेव के मंदिर में जाएं, शाम के समय ही जाना, शनिदेव के मंदिर में छाया काल में ही जाना उत्तम होता है। कुछ लोग पूछते हैं कि छाया काल क्या होता है। जब दिन और रात्रि मिल जाती है तो जैसे हम सायंकाल भी कहते हैं, भूत होली भी कहते हैं, उसमें भी यह छाया काल भी कहा जाता है। दोस्तों, आपको शनिदेव के मंदिर में जाना है। उस समय यदि आप मंदिर में जाएंगे तो आपकी अतिरिक्त फल प्राप्त होगा, क्योंकि शनिदेव स्वयं ही छाया पुत्र हैं। आपको वहां पर जाकर करना क्या है, पूरे विधि विधान से शनिदेव की पूजा करनी है। उसके बाद एक छोटा सा मिट्टी का दीपक और उसमें दीपक को पूरा सरसों के तेल से भर लेना है। उस दीपक को आपको शनिदेव के ठीक सामने रखना है। आपकी पूजा समाप्त होने के बाद आप उस दीपक में अपनी छाया को देखने हैं। अपनी छाया देखने के बाद आप जब आपको अपनी छाया पूर्ण रूप से स्पष्ट दिखाई दे, उसके बाद आपको वापस मुड़ना है और और फिर आपको सीधे मंदिर से निकलकर अपने घर आ जाना है, पीछे मुड़कर बिल्कुल भी नहीं देखना है। यदि आपने ऐसी गलती की, अपने दाएं बाएं पीछे मुड़कर देखा तो सब खराब हो जाएगा, उपाय निष्फल हो जाएगा। आप ये उपाय करिए, आपके ऊपर चमत्कार होगी, आपको यकीन ही नहीं होगा। शुक्रवार को सर्वोत्तम उपाय की आपको शुक्रवार के दिन बहते हुए जल में सफ़ेद रंग की कोई भी खाने की वस्तु प्रवाहित करनी है। पत्ता से प्रवाहित करें, ज़्यादा बेहतर रहेगा। शुक्रवार के दिन ही 9 साल से कम की छोटी कन्याओं को सफ़ेद रंग की कोई वस्तु दान करें और उन्हें खीर जरूर खिलाएं। यह बहुत ही अच्छा उपाय है। इससे माता रानी प्रसन्न होती है और आपके घर में प्रवेश करती है। जो कि अभी नकारात्मक शक्ति आवास कर रही है वो सकारात्मक शक्तियों में बदल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, यदि मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय माता रानी जरूर लिखिएगा।